नगरप्रात्मिक शुक्षा समीती संचालित पंडित दिन दयाल उपाधियाई स्कूल की दस साल की एक चात्रा को स्कूल में ही बड़ा सा पत्थर लग गया था जिसके बाद इस चात्रा की आँखों की रोश्णी चली गई है आपको बता दे कि कुछ दिनों पहले ये घटना गटी थी शाम के वक्त स्कूल से निकलते हुए अरीमा नाम की चात्रा की आँख में पत्थर आकर लगा तीन दिनों तक उसका इलाज जारी रहा लेकिन उसके बाद डॉक्टर्स ने ये बता दिया कि अरीमा की आँखों की द् शुक्षा समिति के अध्यक्षर मिनेश पंडिया, शराषना अधिकारी श्वेता पारगी समेत समिति के सदस्या और स्कूल के आचारियों ने अरीमा की मुलाकात लेते हुए जिस ट्लासरूम में एक घटना घटी थी उसकी भी मुलाकात ली थी पूरी टिम अरीमा के निव समेदारी उठाने और उसका अच्छे से अच्छा इलाज करवाने का आश्वाशन की दिया अब खबरों से लगातार अपडेट रहना हुआ असान बी आरजी न्यूज आपके मोबाइल स्क्रीन पर आज ही बी आरजी न्यूज की मोबाइल एप गूगल प्ले स्टोर और एप स्टोर से डाउनलोड करें और खबरों से लगातार जुडे रहें अब खबरों से लाजनलोड झाल पिलाज लगातार जुडेट रहें